हाय फ्रेंड्स, क्या आपका आई मोबाइल ऐप काम नहीं कर रहा? क्या उसमें एक ब्लैंक स्क्रीन दिखाई दे रहा है? अगर ऐसा कुछ है तो मेरे पास सोल्यूशन है, क्योंकि लिए मेरे साथ भी सेम हुआ था। अचानक से मैंने देखा कि एक दिन आई मोबाइल ऐप जो है वो काम नहीं कर रहा और एक ब्लैंक स्क्रीन शो कर रहा है, उसके आगे वो बढ़ नहीं रहा आगे। अच्छा, पहले मैं आपको बता दूँ कि आई मोबाइल ऐप जो है वो आई सी आई मतलब आई सी आई सी आई बैंक का मोबाइल एप्लीकेशन है, जिसके थ्रू आप ऑनलाइन ट्रांजैक्शन कर सकते हो। सो वो एक दिन वर्क करना बंद कर दिया, तो कैसे मैंने ठीक किया वो मैं आपको शेयर करती हूँ। सबसे पहले पहला चीज़, वैसे तीन चीज़ कर सकते हैं इसमें। तो पहला चीज़ है कि आप पहले अपना सेटिंग चेंज करके देख लीजिए कि इसके बाद सेटिंग चेंज करने के बाद क्या वो वर्क कर रहा है कि नहीं। सेटिंग के लिए आपको मोबाइल की सेटिंग पे जाना पड़ेगा। सेटिंग पे जाने के बाद आपको जाना पड़ेगा ये जो ऐप दिख रहा है वहाँ पर। उसके बाद आपको जाना पड़ेगा ऐप मैनेजर में। ऐप मैनेजर में आपको ढूंढना पड़ेगा एप्लीकेशन जिसमें लिखा है आई मोबाइल पे। उसको ओपन करने के बाद आपको दिख रहा होगा मैनेज नोटिफिकेशन, परमिशन, स्टोरेज। तो मैनेज नोटिफिकेशन को आपको अलाउ करके रखना पड़ेगा, परमिशन सारा अलाउ करके रखना पड़ेगा और स्टोरेज जो है सबसे पहले आप अपना जो स्टोरेज है वो क्लियर कर लीजिएगा। जब देख रहे हैं स्टोरेज, सबसे पहले इसको क्लियर करिएगा। स्टोरेज आप अपना देख रहे हो, क्लियर डाटा, क्लियर कैची, ये सब क्लियर करने के बाद फिर से देख लीजिएगा कि मैनेज नोटिफिकेशन और परमिशन जो है सब कुछ इनेबल हो, अलाउ किया हुआ हो। नहीं होगा तो सारा चीज़ अलाउ कर दीजिएगा। रीस्टार्ट योर फ़ोन अगर देखिए होता है कि नहीं। अगर इसके बाद भी आपका नहीं वर्क करता है तो सेकंड चीज़ जो आप कर सकते हो वो ये है कि अपना जो सिम है, यानी जो रजिस्टर्ड मोबाइल सिम है, जिस आई मोबाइल ऐप यानी आपका जो बैंक है आईसीआईसीआई का, उसमें आपने अपना एक नंबर दिया होगा जो कि रजिस्टर्ड नंबर है, जहाँ पर आपका सारा मैसेज आता होगा। आईसीआईसीआई बैंक में जब भी कुछ अकाउंट डेबिट या क्रेडिट होता है तो वहाँ पर एक प्रॉम्प्ट मैसेज कर देता है। सो वो जो नंबर है वो आप अपनी दूसरे मोबाइल में ऑन करके देख सकते हो। वहाँ पर देख सकते हो कि आई मोबाइल ऐप क्या वहाँ पर भी वर्क कर रहा है कि नहीं। मेरे केस में क्या हुआ था कि मेरे सेल फ़ोन में अचानक से बंद कर दिया था, तो फिर मैंने दूसरे मोबाइल पे लगा के देखा तो वो दूसरे मोबाइल पे बहुत आराम से वर्क कर रहा था, कोई दिक्कत नहीं था, बट मेरे मोबाइल पे नहीं कर रहा था। सो, मैंने क्या किया था, मैंने कस्टमर केयर में फ़ोन किया था। सो, मैं जैसे कि मैंने आपको बताया कि पहले आप ये सेटिंग करके देख सकते हो, नहीं हो रहा तो आप अगर आपके पास एक्स्ट्रा फ़ोन है तो उसमें वर्क करके कर सकते हो। अगर वो नहीं हो रहा तो आप कस्टमर केयर में भी फ़ोन कर सकते हो। कस्टमर केयर में कैसे क्या करना है, आपको कस्टमर केयर में कॉल करना है, जो कि आप नंबर देख रहे हो one eight double zero one zero eight zero, इस नंबर पे आपको कॉल करना है।
जब आप कॉल करोगे तो आईवीआर पे चला जाएगा। सबसे पहले आप से पूछता है कि लैंग्वेज आप इंग्लिश, हिंदी जो भी कंफर्टेबल लैंग्वेज हो वो चूज़ कर लीजिएगा। फिर पूछता है कि किस टाइप का आपको जानकारी चाहिए, यानी बैंकिंग से रिलेटेड है, क्रेडिट कार्ड से, डेबिट कार्ड से, किस से रिलेटेड है, लोन से रिलेटेड है। बैंकिंग वाला मैंने टिपा था, उसके लिए था सिलेक्ट वन। फिर था सेकंड में पूछा कि अगर आपको कस्टमर के एग्जीक्यूटिव से बात करना है तो आप नाइन प्रेस करें। तो मैंने नाइन प्रेस किया था। फिर जब मैंने बात किया तो उन्होंने कहा कि उनके साइड से जो प्ले स्टोर है वहाँ पर जो एप्लीकेशन है आई मोबाइल वो अपडेट किया गया है, इसीलिए मेरे मोबाइल में वो अभी शो नहीं कर रहा। मैंने कहा कि मेरे मोबाइल में तो कोई अपडेट ऐसा कुछ शो ही नहीं कर रहा। उन्होंने कहा कि आप एक काम करिए, कुछ दिन वेट करिए, आपको वो जल्द शो कर देगा। उनको पता है कि ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है, काफ़ी के साथ हो रहा है, काफ़ी सेलफ़ोन में इसे हो रहा है, तो आप थोड़ा वेट करिए और देखिए अपडेटेड वर्जन आएगा, आप अपडेट करिएगा, फिर आपका आराम से वर्क करेगा। फिर मैंने वही किया, मैंने एक दो दिन रुका, फिर मैंने देखा कि आई मोबाइल ऐप जो प्ले स्टोर में है उसमें अपडेट बोल के दिखाने लग गया था। सो मैंने वहाँ क्लिक किया और जब अपडेट किया तो वो वापस से वर्क करने लग गया। सो, मेरा भी आपके लिए यही सजेशन है, तीन, जैसे कि मैंने आपको बताया तीन स्टेप। पहला आप ये कर सकते हो कि अपने मोबाइल की सेटिंग चेंज करके चेक कर सकते हो कि वो वर्क कर रहा है कि नहीं। सेकंड मैंने आपको बताया कि अगर कोई एक्स्ट्रा फ़ोन है तो रजिस्टर्ड नंबर आप वो वाला इंसर्ट करके आप देख सकते हो, उसमें वर्क कर रहा है तो आप वैसे कर सकते हो। और नहीं तो आप जिस तरीके से मैंने बताया, जो नंबर मैंने बताया कस्टमर केयर का, प्राइवेट बैंक का, मतलब प्राइवेट बैंकिंग के लिए, तो वो नंबर पे आप कॉल कर सकते हो और उस तरीके से आप कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव से बात कर सकते हो, अपनी जो प्रॉब्लम बता सकते हो। और let's see कि कैसे वो आपकी हेल्प करते हैं। मेरे केस में ऐसे हेल्प हुई थी, सो सोचा कि क्यों ना मैं आपके साथ भी अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँ। So thank you and bye bye.